जय Hind, welcome to Today Exam Classes. दोस्तों आज है 2 नवंबर 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 2 नवंबर 2021 के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल बनते हैं उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 2 नवंबर के सभी करंट अफेयर्स के सवालों को जरूर याद करें। और इस वीडियो के लास्ट में एक सवाल अभ्यास के तौर पर आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी किसे सौंपी है? तो ऑप्शन है राहुल गुप्ता, अनिल कुमार, मोहन सेठ या राहुल सचदेवा। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है ए यानी राहुल गुप्ता हैं, जिनको हाल ही में अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक की जिम्मेदारी सौंपी है। किसे सौंपी है? राहुल गुप्ता को। और राहुल गुप्ता है वो White House Office of National Drug Control Policy का नेतृत्व करने वाले पहले डॉक्टर बन गए हैं, यानी O N D C P, O N D C P के नेतृत्व करने वाले पहले डॉक्टर बन गए। कौन बन गए हैं? राहुल गुप्ता, जो हाल ही में अमेरिकी सीनेट ने राष्ट्रीय औषधि नियंत्रण नीति के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। दूसरा सवाल है, राष्ट्रीय एकता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ऑप्शन है 10 जनवरी, 12 मार्च, 20 जुलाई या 31 अक्टूबर। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। और 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय दिवस इसलिए मनाया जाता है क्योंकि भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती होती है, इसलिए हर साल 31 अक्टूबर को भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। और राष्ट्रीय एकता दिवस की शुरुआत है वो साल 2014 में की थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, र-, सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के किस पूर्व न्यायाधीश को राष्ट्रीय कंपनी विधि अपीलीय न्यायाधिकरण का चेयरमैन नियुक्त किया है? तो ऑप्शन है ई एस वेंकटरमन, एम एस एम बोबडे, आको अशोक भूषण या एस सी अग्रवाल। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी यानी अशोक भूषण न्यायाधीश पूर्व न्यायाधीश हैं, जिनको हाल ही में सरकार ने राष्ट्रीय कंपनी विधि अपीलीय न्यायाधिकरण के चेयरमैन नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? अशोक भूषण को, जिनको हाल ही में राष्ट्रीय कंपनी के विधि अपीलीय न्यायाधिकरण का चेयरमैन नियुक्त किया गया है।
अगला नेक्स्ट सवाल है, हाल ही में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने किस शहर में भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन समुद्रयान लॉन्च किया है? तो ऑप्शन है दिल्ली शहर में, चेन्नई शहर में, पटना शहर में, लखनऊ शहर में। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी हाल ही में विज्ञान मंत्रालय यानी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने भारत के चेन्नई शहर में भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन जिसका नाम है समुद्रयान, जिसको लॉन्च किया है। कहाँ पर किया गया है? चेन्नई शहर में। और ये किसने किया गया है? ये क्या है? पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग की एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत के कितने करोड़ लोगों का कोई स्वास्थ्य बीमा नहीं है? तो ऑप्शन है चालीस करोड़, पैंसठ करोड़, पंद्रह करोड़, पिचासी करोड़। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है ए, यानी चालीस करोड़ है लोगों को, जिनके नीति आयोग की एक रिपोर्ट के मुताबिक चालीस करोड़ लोगों के कोई स्वास्थ्य बीमा नहीं है। इसी प्रकार अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदय ने भारत सरकार के किस बिल से छूट की मांग की है? तो ऑप्शन है भारतीय जन सुरक्षा बिल, भारतीय डाटा बिल, व्यक्तिगत डाटा संरक्षण बिल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन है सी, यानी उदय ने व्यक्तिगत डाटा संरक्षण के लिए भारत सरकार से बिल की छूट की मांग की है। किसके लिए की है? व्यक्तिगत डाटा संरक्षण बिल की मांग, बिल की छूट की मांग की है। और किसने की है? उदय ने। तो दोस्तों ये थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के सवाल जो 2 नवंबर 2021 के थे। उम्मीद करता हूँ ये सभी सवाल आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। और अब इस वीडियो के लास्ट में एक अभ्यास सवाल है जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो आज का अभ्यास सवाल है, कौन से लोक देवता राजस्थान के गांव-गांव में ऊंट रक्षक के रूप में पूजे जाते हैं? तो ऑप्शन है महादेव जी, रामदेव जी, पाबू जी या भूमिया जी। इन चारों में से कौन से देवता हैं जो राजस्थान में गांव-गांव में ऊंट रक्षक के देवता के रूप में पूजे जाते हैं? इसका सही जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइए। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।